हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने चैनल हिंदी मिरर पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज आपके लिए हम यूनिट फ़र्स्ट, जो आपकी यूनिट फ़र्स्ट है, यूनिट फ़र्स्ट में आपने देखा होगा कि जो आपका फोर्थ टॉपिक है, वह टॉपिक आपका विज्ञान के क्षेत्र में नवीनतम शोध है। तो अभी तक तो आपको सारे यूनिट में जितने भी टॉपिक हैं, सब टॉपिक के विषय में जानकारी पढ़ने से नहीं, बल्कि आपके दिमाग में बैठ गई होगी कि कौन कौन सी यूनिट में आपके कौन कौन से टॉपिक हैं। तो आप जान लीजिए, आपका जो यूनिट वन है उसमें फोर्थ टॉपिक जो है आपका विज्ञान के क्षेत्र में नवीनतम शोध, उससे संबंधित मैं बहुत ही महत्वपूर्ण जो है आपके लिए क्या कहना चाहिए, आपके नवीनतम शोध के जो है पॉइंट्स लेकर आई हूँ या तथ्य लेकर आई हूँ। तो आप उनको देख लीजिए कि जो विज्ञान के क्षेत्र में नवीनतम जो शोध हुए हैं वो किस तरह, किस प्रकार के हुए हैं, उसमें बहुत ही मुख्य पॉइंट्स हैं। चलिए पहला पॉइंट्स देखते हैं। और चैनल को जो है आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जो चैनल से आज ही जुड़े हैं दोस्तों, वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को हिट कर दें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन उनको टाइम से मिलते रहें। और वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर तो करते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। वैश्विक इबोला टीका भरण के तहत इबोला के टीकों को संग्रहित किया जाएगा कहाँ? स्विट्जरलैंड में 12 जनवरी 2021 को, जो कि किया जा चुका है। सेना द्वारा किसी इमारत या कमरे के अंदर छिपे आतंकवादियों की निगरानी करने हेतु माइक्रोकॉप्टर का विकास किया गया जनवरी 2021 लेफ्टिनेंट कर्नल जीवाई के रेड्डी के द्वारा। बहुत अच्छा पॉइंट है ये आपका, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। डीआरडीओ द्वारा भारतीय थल सेना द्वारा भारतीय थल सेना द्वारा संयुक्त रूप से विकसित पहली स्वदेशी नाइन एम एम मशीन पिस्तौल है, कौन सी है? असमी। बहुत अच्छा पॉइंट है, ये भी नोट डाउन कर सकते हैं आप। चलिए आगे देख लीजिए। 12-13 जनवरी 2021 को भारतीय नौसेना एवं तटरक्षक बल द्वारा आयोजित द्विवार्षिक तटीय सुरक्षा अभ्यास है, कौन सा अभ्यास है? सी विजल 21, ठीक है, इसका ये नाम है, इसको याद कर सकते हैं। गाय के गोबर से निर्मित भारत का पहला पर्यावरण अनुकूल विष रहित पेंट है, बताइए कौन सा पेंट है? इसका नाम है खादी प्राकृतिक पेंट, तो इसको याद कर सकते हैं आप भी। 12 जनवरी 2021 को लॉन्च किए गए खादी प्राकृतिक पेंट को विकसित किया गया किसके द्वारा? खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा, तभी इसका नाम ये दिया गया है। चलिए आगे देखते हैं। खादी प्राकृतिक पेंट इन भारी धातुओं से रहित है, इसमें लेड नहीं है, मरकरी नहीं है, कॉम्बियम नहीं है, आर्सेनिक नहीं है, कैडमियम नहीं है, वह अन्य भी नहीं है, रहित है। अगर होता सहित तो इसमें ये सब चीज़ें होती, लेकिन इसमें नहीं है, जो कि नुकसान नहीं देता है, तो इसका आविष्कार इसलिए ही किया गया है। चलिए आगे चलते हैं। चीन का स्वदेशी ड्रोन जिसकी प्रथम उड़ान संपन्न हुई 11 जनवरी 2021 को, उसका नाम है डब्ल्यू जे सेवन हंड्रेड।
केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने चेन्नई बंदरगाह पर जिस तटीय अन्वेषण पोत को राष्ट्र को समर्पित किया, उसका नाम है, उसका नाम है सागर अन्वेषिका। बहुत अच्छा पॉइंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है। चलिए आगे देख लीजिए, ए, एवियन इन्फ्लुएंजा के बढ़ते प्रकोप के कारण प्रकोप के कारण इसे राज्य आपदा घोषित करने वाला राज्य है। किसने इन्फ्लुएंजा जो है उसको आपदा आपदा घोषित किया है? ठीक है, पाँच जनवरी 2021 को यह किया है केरल ने। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे पॉइंट है आपका, अंटार्कटिका के लिए चालीसवें भारतीय वैज्ञानिक अभियान को रवाना किया गया पाँच जनवरी 2021 को गोवा से। ये भी पॉइंट आप नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अंटार्कटिका के चालीसवें भारतीय वैज्ञानिक अभियान में शामिल पोत है। कौन सा शामिल पोत है अंटार्कटिका के चालीसवें भारतीय वैज्ञानिक अभियान में? तो वह है M V Vasily Golovnin charted ice class पोत। भारत का पहला अंटार्कटिका अभियान शुरू हुआ था, कब शुरू हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में। तो इस पॉइंट को आप नोट डाउन कर सकते हैं, ये पूछा जा सकता है क्योंकि आपसे नवीनतम शोध के साथ साथ पुराना भी कुछ पूछ सकते हैं। वर्तमान में अंटार्कटिका में संचालित भारत के दो स्थायी अनुसंधान स्टेशन हैं, कौन से हैं? मैत्री एवं भारती। तो ये दोनों पॉइंट तो आप जरूर याद कर लीजिए। अगला है, भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम का प्रबंधन किया जाता है किसके द्वारा? राष्ट्रीय ध्रुवीय एवं समुद्री अनुसंधान केंद्र गोवा के द्वारा। तीनों को रिलेटेड करके आपस में पढ़िए, अच्छे से याद हो जाते हैं। भारत ने नौसेना के युद्धपोतों पर तैनात करने हेतु 127 एस एम एम की तीन मध्यम कैलिबर बंदूकें खरीदने के लिए समझौता किया है। किसके साथ? अमेरिका के साथ। इसका पॉइंट हम एक ऊपर भी पढ़कर आ रहे हैं, तो उसको भी आप देख लेना और रिलेटेड करके इनको आपस में पढ़ना। चलिए आगे देखते हैं पॉइंट कौन सा है। आगे है, भारत मौसम विज्ञान विभाग की रिपोर्ट में वर्ष 1901 के बाद आठवां सबसे बड़ा गर्म वर्ष घोषित किया गया। कौन सा? वर्ष 2020 को। इसको 1901 के बाद, ठीक है। अब मुझे तो लगता है कि हर साल ही इतनी गर्मी होती है। चलिए आगे चलते हैं। तीन वर्षों की अवधि के लिए आई you C N समर्थित एम पी पी की सह अध्यक्षता करेगा। कौन करेगा? भारत करेगा। बहुत अच्छा ये प्रश्न है, इसको नोट डाउन कर सकते हैं हम, ठीक है। इसमें है एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप, ठीक है, ए पी ए पी इसका जो है आपको फुल फॉर्म भी पता चल गई यहाँ पर, और साथ में आपको शॉर्ट फॉर्म भी पता चल गई। चलिए आगे चलते हैं। एशिया प्रोटेक्ट एरियाज पार्टनरशिप को औपचारिक रूप से लॉन्च किया गया था वर्ष 2014 में ऑस्ट्रेलिया में आयोजित आईयूसीएन वर्ल्ड पार्क्स कांग्रेस के दौरान, ठीक है। तो ये भी दोनों पॉइंट आप रिलेटेड करके पढ़ सकते हैं आपस में। चलिए आगे चलते हैं।
मैसर्स जाइडस कैडिला द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध प्रतिरक्षण प्रदान करने वाला डीएनए टीका, जिसके तीसरे चरण के नैदानिक परीक्षण को संचालित करने की स्वीकृति भारतीय औषधि महानियंत्रक डीसीजीआई द्वारा प्रदान की गई। तो ये कौन सा था? Z Y Covid, Z Y को डी, ठीक है, इसका नाम ये था। तीन जनवरी, ये पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं। तीन जनवरी 2021 भारत में सीमित आपातकालीन उपयोग के लिए कोविड नाइन्टीन के दो टीकों को मंजूरी दी गई। किसके द्वारा दी गई? ये भारतीय औषधि महानियंत्रक के द्वारा दी गई। और यहाँ पर इसकी ये फुल फॉर्म है और यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म है और यहाँ पर हिंदी में, ये इंग्लिश में, तो ये भी अच्छे से याद करें क्योंकि आपसे शॉर्ट फॉर्म भी पूछ सकते हैं, ठीक है, फुल फॉर्म भी और शॉर्ट फॉर्म भी। मूलतः ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय एस्ट्राजेनेका द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन टीका, जिसका भारत में उत्पादन Messrs Serum Institute of India Pune द्वारा किया गया, वह कौन सी है? कोविशील्ड, जो सभी को आजकल लग रही है। इसको शायद उसकी कोविड की सेकंड डोज, कोवी वैक्सीन, कोविशील्ड, ठीक है। हिंद महासागर में निगरानी क्षमता बढ़ाने के लिए दस पोत आधारित ड्रोन खरीदने के लिए भारतीय नौसेना के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई। किसके द्वारा? रक्षा मंत्रालय के द्वारा। ये तो इन्हीं के द्वारा की जाएगी, इसमें तो सोचने वाली बात ही नहीं है। एक जनवरी 2021 को Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited G R S E ने भारतीय नौसेना को आठवें व अंतिम लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी पोत L C U L fifty eight की आपूर्ति की है। इस पोत को तैनात किया जाएगा। यहाँ पर बहुत कुछ छिपा हुआ है, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में है ना, यहाँ से इसके अंदर से भी आपसे प्रश्न बन सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। तीस दिसंबर 2020 को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी तथा एस्ट्राजेनेका द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कोवी कोविशील्ड को आपातकालीन प्रयोग हेतु मंजूरी प्रदान की गई ब्रिटेन सरकार द्वारा। बहुत अच्छा पॉइंट है, ये भी नोट डाउन करिए। इस कोविशील्ड के द्वारा कोविड कोवी वैक्सीन के जो है उनके पॉइंट आप ज़रूर अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके बनेंगे। भारतीय नौसेना और रक्षा अनुसंधान विकास संगठन डी आर डी ओ ने प्रथम सफल परीक्षण किया तीस दिसंबर 2020। कहाँ? सहायक एनजी का, ठीक है। भारतीय नौसेना और डीआरडीओ द्वारा सहायक एनजी का प्रथम परीक्षण किया गया, जो है क्या है? स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित एयर ड्रॉप कंटेनर। बहुत अच्छा पॉइंट है ये। तीस दिसंबर 2020 को गोवा तट से संपन्न सफल परीक्षण के दौरान दौरान सहायक एनजी को किस विमान से गिराया गया? वह क्या था? I L thirty eight S T विमान, ठीक है।
आगे देख लीजिए, वह जूलॉजिकल पार्क जिसे आईएसओ 1901 2015 गुणवत्ता प्रबंधन मानक प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है, नेहरू जूलॉजिकल पार्क हैदराबाद को। ये तो आप 100 परसेंट नोट डाउन करिए, इसमें से प्रश्न बन सकता है आपका। इसी से रिलेटेड दूसरा पॉइंट है, नेहरू जूलॉजिकल पार्क आईएसओ उन्नीस नौ हज़ार एक, यहाँ भी शायद ये मिस्टेक हो चुकी है, यहाँ भी ये नौ हज़ार एक है। वह जूलॉजिकल पार्क जिसे आईएसओ नौ हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह गुणवत्ता प्रबंधन मानक प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है, वह नेहरू जूलॉजिकल पार्क हैदराबाद को ये नौ हज़ार एक है, ठीक है। उन्नीस सौ एक पढ़ा गया, इसको मिस्टेक हो चुकी है यहाँ पर, ठीक है। नेहरू, चले आगे चलते हैं। Nehru zoological park ISO नौ हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह गुणवत्ता प्रबंधन मानक प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला भारत का चिड़ियाघर बन गया है। कौन? पहला पहला चिड़ियाघर बन चुका है। तो इन दोनों पॉइंट पॉइंट्स को जो है रिलेटेड करके पढ़िए, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है और इसको भी आप हंड्रेड परसेंट मान के चलिए। भारत एवं इंडोनेशिया की नौसेनाओं के मध्य भारत इंडोनेशिया समन्वित गश्ती I N D I N D O corporate corporate के पैंतीसवें संस्करण का आयोजन हुआ कहाँ? सत्रह अठारह दिसंबर से 2020 को, ठीक है। बहुत अच्छा पॉइंट है ये भी। इसरो ने वर्ष 2020 के अपने आखिरी अंतरिक्ष मिशन के अंतर्गत संचार उपग्रह C M S zero one को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया। कब? 17 दिसंबर 2020 को। ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। उपग्रह सी एम एस ज़ीरो एक को जिस रॉकेट के साथ लॉन्च किया गया उसका नाम है P S L V C fifty. तो दोनों पॉइंट को रिलेटेड करके पढ़िए, ये भी इसी से संबंधित है, ये भी इसी से संबंधित है, यहाँ भी। तो इन सबको आप रिलेटेड करके पढ़ेंगे तो आपको आसानी से याद भी हो जाएंगे और आपके लिए बेनिफिशियल भी रहेंगे। चलिए आगे देखते हैं पॉइंट्स आपका क्या है। उपग्रह C M S zero one को rocket P S L V C fifty द्वारा लॉन्च किया गया। यहाँ पर इसके बारे में बता रखा है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र केंद्र शार श्री होटो श्री हरिकोटा से, ठीक है। तो ये भी आपको पता चल गया कहाँ से ये लॉन्च हुआ है। संचार उपग्रह C M S zero one Bharat का बयालीसवां संचार उपग्रह है। बहुत अच्छा पॉइंट है, सारे ही पॉइंट इसमें बहुत अच्छे हैं। नव प्रक्षेपित संचार उपग्रह C M S zero one का जीवन काल है कितना? सात वर्ष। तो ये जितने भी आपके पॉइंट हैं यहाँ से लेकर इसके बारे में एक दो नहीं, यहाँ से शुरू हुआ ये हम सी एम एस वाला, तो यहाँ से आपका शुरू है। तो एक दो तीन चार और एक पाँच, ये पाँच पॉइंट बहुत अच्छे से आप नोट डाउन कर लीजिए नोटबुक में और उसको याद कीजिए। 16 दिसंबर 2020 को भारत ने ओडिशा के बालासोर से इस बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। पृथ्वी टू का नोट डाउन कर सकते हैं ये नवीनतम शोध में। समर्थ श्रेणी के पांच अपतटीय गश्ती पोतों O P V S की श्रृंखला का दूसरा पोत बैच टू, जिसे पाँच पंद्रह दिसंबर 2020 को गोवा में भारतीय तटरक्षक बल में शामिल किया गया, वह क्या है? आई सी जी एस सुजीत। चौदह दिसंबर 2020 को समर्थ श्रेणी के पाँच अपतटीय गश्ती पोतों ओ पी वी एस की श्रृंखला के पाँचवें और अंतिम पोत आई सी जी एस सक्षम का जलावतरण किया गया। क्या है ये? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा। प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के तहत Messrs Garden Reach Ship Builder and Engineering Limited G R S E Kolkata द्वारा निर्माणाधीन तीन पोतों की श्रृंखला के पहले युद्धपोत I N S Himgiri का जलावतरण हुआ। कब हुआ? चौदह दिसंबर 2020 को। चलिए आगे देखते हैं। ग्लोबल कार्बन बजट रिपोर्ट 2020 के अनुसार वर्ष 2020 में कोविड नाइन्टीन के चलते आरोपित लॉकडाउन के कारण भारत के कार्बन उत्सर्जन में कमी आई। ये बहुत अच्छा पॉइंट है आपका, हंड्रेड परसेंट पे इसको ज़रूर नोट डाउन करें। तो कितनी कमी आई उसमें? नौ प्रतिशत। अगले देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कोच्चि एवं लक्षद्वीप के मध्य submarine optical fibre cable and connectivity योजना को मंजूरी दी। ये कब दी? नौ दिसंबर 2020 को। इसको भी आप ज़रूर नोट डाउन करें। आगे चलते हैं, कोच्चि और लक्षद्वीप के मध्य submarine optical fibre cable connectivity योजना के माध्यम से जोड़े जाने लक्षद्वीप के द्वीपों की कुल संख्या है कितनी है? ग्यारह। ग्यारह द्वीपों की संख्या इसमें जोड़ी गई है। विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया गया किसके द्वारा? चीन के द्वारा। चलिए आगे चलते हैं। विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का नाम क्या है? ये प्रश्न आपका बन सकता है। कौन सा नाम है? 500 metre up aperture spherical telescope FAST. ठीक है, ये इसका पूरा नाम याद करिए अच्छे से। चलिए आगे देखते हैं। कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन खोजा गया है, क्या है? यूनाइटेड किंगडम में। यूके में मिले कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन का नाम दिया गया है, क्या नाम दिया गया है? वी यू आई दो हज़ार बीस। यहाँ पर ये देख लीजिए किस तरह से इसे पॉइंट दिए गए हैं, इसको आप नोट डाउन कर लें, इसको याद रखिए। दिनकर 2020 में सिंगापुर की हॉकर संस्कृति को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि में सूची में शामिल किया गया। किसकी? यूनेस्को ने। कब किया है? यूनेस्को ने। और ये सब आपको जानकारी दे दी गई इसमें। दिसंबर 2020 में बृहस्पति और शनि ग्रह की निकटता के नाम दिए गए हैं। जब मैंने ये प्रश्न आपका कई बार बन भी चुका है, तो क्या नाम दिया गया है इसको? ग्रेट एस्ट्रोनॉमिकल कंजक्शन। ठीक है, बहुत अच्छा, ये भी प्रश्न आपका बन सकता है बहुत अच्छे से। चीनी अंतरिक्ष यान चांग ई फाइव चंद्रमा की सतह से लगभग एक हज़ार सात सौ इकतीस ग्राम मिट्टी एवं चट्टान का नमूना लेकर वापस धरती पर लौटा। कब लौटा? सत्रह दिसंबर 2020 को। ये भी आपका point exam point of view से बहुत अच्छा है। चीनी अंतरिक्ष यान चांग ई फाइव को लॉन्च किया गया कब? चौबीस नवंबर 2020 को।
चंद्रमा से नमूना एकत्र कर पृथ्वी पर वापस लाने वाला विश्व का तीसरा देश बन गया है चीन, अमेरिका, रूस के बाद। सबसे पहले अमेरिका, फिर रूस, फिर चीन। अब देखें चौथा कौन आएगा। अब देख लीजिए आगे, स्काई लोटेक इंडिया की भागीदारी में विश्व के पहले उपग्रह आधारित narrow band I zero T या एल ज़ीरो टी प्रत्येक नेटवर्क की शुरुआत की गई है। बताइए कहाँ शुरुआत की गई है? नेटवर्क की शुरुआत की गई है स्काई लोटेक इंडिया की भागीदारी में। विश्व का है ये पहला उपग्रह आधारित नैरो बैंड। तो कहाँ की गई है देख लीजिए इसका बी एस एन एल के द्वारा। बहुत अच्छा पॉइंट ज़रूर आ सकता है आपके एग्जाम में, तो नोट डाउन करिए इसको भी। तो इस तरह से ये थोड़े से मैं आपके लिए लेकर आई थी पॉइंट्स जो नवीनतम शोध हुए हैं आपके फोर्थ यूनिट में, ये आपका टॉपिक है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक एंड शेयर तो करते ही रहिए और साथ में जो जुड़े हैं वो हमेशा जुड़े रहिए। और आपको जो भी कंटेंट चाहिए बताइए आप कमेंट बॉक्स में कि मैडम इस टॉपिक पर कंटेंट चाहिए तो आपको ज़रूर मिलेगा। जैसे ये मैं अपने आप से आपके लिए कंटेंट के जो है टॉपिक के जो है थोड़े से ये नोट्स टाइप पेपर लाइनर लेकर आई थी तो आपको पसंद आया होगा। चलिए लाइक एंड शेयर करते रहिए और हिंदी मिरर के साथ जुड़े रहिए।